सोच समझकर मुझसे बात करो। सोच समझकर मैं कह रही हूँ। सोच समझकर उसने जवाब दिया। सोच समझकर मैंने यह किया। सोच समझकर मैं उससे मिलूंगी। दोस्तों, ऐसे सेंटेंसेस आप डेली लाइफ में यूज करते हो, तो जब ऐसा सिचुएशन आ जाएगा तब आप इसे इंग्लिश में कैसे बोलोगे, तो देख लेते हैं। सबसे पहले इसका रूल। सबसे पहले लगाना है सेंटेंस। जैसा आपका सेंटेंस होगा उस टाइप से आप ट्रांसलेट करोगे। एंड then लगाना है thoughtfully. समझते हैं एग्जाम्पल से। सोच समझ कर मुझसे बात करो, तो सबसे पहले लगाना है सेंटेंस। सेंटेंस है मुझसे बात करो, it means talk to me, plus लगाना है thoughtfully. तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया दोस्तों, talk to me thoughtfully, it means सोच समझकर मुझसे बात करो। अगला एग्जाम्पल है सोच समझकर मैं कह रही हूँ, तो सबसे पहले लगाना है सेंटेंस। सेंटेंस है मैं कह रही हूँ। अब ये सेंटेंस है प्रेजेंट कंटिन्यूअस का, तो प्रेजेंट कंटिन्यूअस का रूल होता है subject plus is am are plus verb की fourth form and then object. तो मैं कह रही हूँ, it means I am saying. इसके बाद लगाना है thoughtfully, तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया दोस्तों, I am saying thoughtfully, it means सोच समझकर मैं कह रही हूँ। क्लियर। अगला एग्जाम्पल है सोच समझकर उसने जवाब दिया, तो सबसे पहले अकॉर्डिंग टू रूल यूज करना है सेंटेंस। सेंटेंस है उसने जवाब दिया, तो ये सेंटेंस है दोस्तों पास्ट इंडेफिनिट का, और पास्ट इंडेफिनिट का रूल होता है सब्जेक्ट प्लस वर्ब की second form and then object. तो उसने जवाब दिया, it means he replied. इसके बाद लगाना है thoughtfully, तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया दोस्तों, he replied thoughtfully, it means सोच समझकर उसने जवाब दिया। अगला एग्जाम्पल है सोच समझकर मैंने यह किया, तो सबसे पहले लगाना है सेंटेंस। सेंटेंस है मैंने यह किया, तो इसका इंग्लिश बनेगा I did it. इसके बाद लगाना है thoughtfully, तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया दोस्तों, I did it thoughtfully, it means सोच समझकर मैंने यह किया। क्लियर। अगला एग्जाम्पल है सोच समझकर मैं उससे मिलूंगी, तो सबसे पहले आपको लगाना है सेंटेंस। सेंटेंस है मैं उससे मिलूंगी, तो इसका इंग्लिश बनेगा I will meet her. इसके बाद लगाना है thoughtfully, तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया दोस्तों, I will meet her thoughtfully, it means सोच समझकर मैं उससे मिलूंगी। अगला एग्जाम्पल है सोच समझकर तुम यहाँ आना। इसका आंसर दोस्तों आपको कमेंट सेक्शन में लिखना है। गाइस, ऐसे सेंटेंसेस भी आप डेली लाइफ में यूज करते हो, जैसे बोलो क्या बोलना था, कहो क्या कहना था, पूछो क्या पूछना था, करो क्या करना था, बनाओ क्या बनाना था। गाइज, जब ऐसा सिचुएशन आ जाए तब आप इसे इंग्लिश में कैसे बोलोगे।
तो समझ लेते हैं दोस्तों सबसे पहले इसका रूल। सबसे पहले लगाना है वर्ब की first form plus what you wanted to plus verb की फर्स्ट फॉर्म। ये हो गया आपका स्ट्रक्चर। समझते हैं एग्जाम्पल से। एग्जाम्पल है बोलो क्या बोलना था। तो सबसे पहले अकॉर्डिंग टू रूल यूज करना है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। वर्ब है बोलना, इट मीन्स स्पीक। इसके बाद लगाना है व्हाट you wanted to, इसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लास्ट में, तो वर्ब है स्पीक। तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया दोस्तों speak what you wanted to speak, it means बोलो क्या बोलना था। क्लियर। अगला एग्जाम्पल है कहो क्या कहना था। तो सबसे पहले लगाना है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, वर्ब है कहना, इट मीन्स से, प्लस लगाना है what you wanted to plus verb की फर्स्ट फॉर्म, वर्ब है कहना, इट मीन्स से। तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया दोस्तों say what you wanted to say, it means कहो क्या कहना था। अगला एग्जाम्पल है पूछो क्या पूछना था। तो सबसे पहले लगाना है वर्ब की first form, it means ask. इसके बाद लगाना है what you wanted to plus verb की फर्स्ट फॉर्म, वर्ब है आस्क। तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया दोस्तों ask what you wanted to ask, it means पूछो क्या पूछना था। अगला एग्जाम्पल है करो क्या करना था। तो सबसे पहले लगाना है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, वर्ब है करना, इट मीन्स डू। इसके बाद लगाना है what you wanted to plus verb की फर्स्ट फॉर्म, वर्ब है करना, इट मीन्स डू। तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया दोस्तों do what you wanted to do, it means करो क्या करना था। क्लियर। अगला एग्जाम्पल है बनाओ क्या बनाना था। तो सबसे पहले लगाना है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, वर्ब है बनाना, इट मीन्स मेक। इसके बाद लगाना है what you wanted to plus verb की फर्स्ट फॉर्म, वर्ब है मेक। तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया दोस्तों make what you wanted to make, it means बनाओ क्या बनाना था। अगला एग्जाम्पल है खेलो क्या खेलना था। इसका आंसर दोस्तों आपको कमेंट सेक्शन में बनाना है। तो बस गाइस आज के लिए इतना ही, मिलते हूँ नेक्स्ट वीडियो में। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, तो आप अपना फीडबैक कमेंट सेक्शन में जरूर दें। Thank you.